तो गाइस हम आ गए हैं वापस फिर से एक शानदार से वीडियो के साथ और गाइस आज बहुत मजा आने वाला है और मुझे ये बोलते हुए भी मजा आ रहा है, काफी ज्यादा एक्साइटमेंट फील कर रहा हूं क्योंकि गाइस आज कुछ गजब का काफी दिनों बाद बर्स्ट पे होने वाला है। और गाइस काफी टाइम पे आप लोग बोल रहे थे बस के वीडियोस लाओ, बस के वीडियोस लाओ, लो भैया आ गए बस के वीडियोस, और बताओ क्या चाहिए, ठीक है। तो यस गाइस ये आप लोगों ने बोला था, बहुत मेरे को डीएम्स आए, बहुत लोगों ने मैसेज किया, काफी कमेंट्स आए, तो करना पड़ जाता है तुम लोगों के लिए। बट दुख इस बात का होता है कि आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो। सब्सक्राइब करो यार, कितनी बार बोलना पड़ेगा। तो यस गाइस सब्सक्राइब कर दो, तभी ना ऐसे अमेजिंग चीजें देख पाओगे। सब्सक्राइब करोगे नहीं तो नोटिफिकेशन आएगा नहीं, वीडियो नहीं देख पाओगे यार। और लाइक शेयर कमेंट सब दबा के करने का, तो यस गाइस दबा के करने का सब कुछ।
दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।
और हम तो इस पे ही बात करने वाले हैं क्योंकि आपने बोला था और वही करेंगे गाइस। तो आप अपनी ड्यूटीज कर लो, तब तक हम इसको खोलते हैं, फिर पूरी बात डिटेल में होगी, ठीक है। तो चलो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो गाइस हमने अनबॉक्स कर दिया है अपना बे और देख सकते हो कैसा दिख रहा है। तो उससे पहले हम इसमें आए, मैं आपको बाकी सारी चीज़ें दिखा देता हूँ यहाँ पे क्या क्या मिलती है, क्योंकि काफ़ी टाइम बाद यार इंडियन रिलीज का अनबॉक्सिंग हो रहा है तो थोड़ा सा डिटेल में करना बनता है। तो गाइस ये है पूरा यूज़र मैनुअल जो कि काफ़ी सारी भाषाओं में है। हिंदी में भी लिख देते तो भाई तुम्हारा क्या चला जाता। तो यार हिंदी में क्यों नहीं है उसका रीज़न भी मैं बता देता हूँ कि हिंदी में या तमिल में या संस्कृत में या पंजाबी भाषा में क्यों नहीं है। गाइस पहली बात तो अपने यहाँ बहुत सारी भाषाएं हैं, हिंदी में इसको लिखा जा सकता है ऑब्वियसली, बट गाइस ये सारे मुझे मेरा मानना है कि ये सारे जो रिलीजेस हैं वो अमेरिकन या यूरोपियन रिलीजेस हैं, उन्हीं पे लेबल चिपका के इंडिया में दे दिया जा रहा है। जैसे कि गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ ब्रांडिंग है, यूएसए एंड कनाडा करके लिखा हुआ है, पता नहीं सही से दिख पा रहा होगा या नहीं। तो यस यहाँ पे यूएसए एंड कनाडा लिखा हुआ है। और इधर पे आते हैं तो अब जैसे guys country of origin Vietnam, तो ये वियतनाम में बनते हैं बेसिकली। I hope दिख पा रहा हो, यहाँ पे वियतनाम लिखा हुआ है, कंट्री ऑफ ओरिजिन, तो वियतनाम से आते हैं गाइस ये। और ऑब्वियसली हैसब्रो के तो हैं ही, मेड इन नहीं लिखा हुआ गाइस कि कहाँ पे बने हुए हैं। तो गाइस मैन्युफैक्चरिंग का कंपनी का नाम लिखा हुआ है जीएफटी वियतनाम कंपनी लिमिटेड, इन्होंने मैन्युफैक्चर किया हुआ है, ठीक है। और ये इंपोर्ट करते हैं गाइस, हैसब्रो इंडिया इसको इंपोर्ट करता है बेसिकली। और प्रोडक्ट कोड वगैरह वो सारी चीज़ें दे रखी इन लोगों ने। और नवंबर 2022 की मैन्युफैक्चरिंग है, तो ऑब्वियसली ये वियतनाम से बना हुआ है, उसके ऊपर से बस ये है, ये अमेरिकन यूनिट ही जो अमेरिका यूरोप में जाती है, और उसके ऊपर से बस ये कि इंडियन वाला लोगो लगा दिया, आईएसआई की मार्किंग वगैरह, तो ये इंडियन यूनिट बन गया। बट सेम चीज़ है गाइस, कुछ मॉडिफाई नहीं किया, पैकेजिंग तक मॉडिफाई नहीं की, तो ये थोड़ा सा मुझे बुरा लगा, पर्सनली बुरा लगता है यार। फिर गाइस यहाँ पे हमको मिल जाता है देखने को एल आर रिपकॉर्ड लॉन्चर। यार गाइस हैसब्रो की बस एक यही बात ठीक ठाक थोड़ी लगती है कि कम से कम लॉन्चर इन्होंने दिया है, तो ये एल आर लॉन्चर दे दिया है, ऐसे लेफ्ट और राइट दोनों लॉन्च कर सकते हैं। अपना वेलकरी सिर्फ राइट स्पिन है मेरे हिसाब से। और गाइस इसमें यहाँ पे ये की टूल टाइप का दिया हुआ है जिसका मुझे यूज़ नहीं पता है कि इसको कैसे यूज़ करते हैं, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा हैसब्रो बेस है भी नहीं, तो वो चीज़ है। और ऐसे आप इसको लेफ्ट या राइट किसी में भी लॉन्च कर सकते हो। फ्री स्पिन है एकदम ये, तो ये मत सोचना कि यहाँ कुछ स्प्रिंग स्प्रिंग है, फ्री स्पिन है बेसिकली। और ये लॉन्चर काफ़ी अच्छी क्वालिटी के होते हैं, तो एक बस यही अच्छी चीज़ है कि हैशब्रो ने एटलीस्ट रिपकॉर्ड लॉन्चर ऐड किया है, तो वो एक अच्छी चीज़ है। और प्राइस गाइज इसका कुछ थर्टीन हंड्रेड समथिंग कुछ आता है अमेजोन पे, और अभी के टाइम पे अगर आप डिस्काउंट डिस्काउंट लेके चलोगे तो शायद बारह सौ ग्यारह सौ रुपये पड़े, हो सकता है तेरह सौ भी पड़े। बट एक दो चीज़ें हैं जो अभी और मैं बेब्लेड के बारे में डिटेल में बताऊंगा। तो गाइस चलो मैं बेब्लेड पे बात कर लेते हैं। तो पहले मैं क्लोजर लुक आपको दे देता हूँ थोड़ा सा। तो गाइस ये है कुछ इसका क्लोजर लुक, ऐसा दिखता है रियल में। तो गाइस टू बी ऑनेस्ट सच में ये उतना अच्छा नहीं दिखता जितना अच्छा टकारा टॉमी दिखता है, और उसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है, क्योंकि गाइस ये पूरा प्लास्टिक है ना, इसमें कोई रबर पीस होता है। मेटल के ज़्यादातर पीसेस टकारा टॉमी वाले डालते हैं जो यहाँ पे नहीं होते हैं, तो वो सारी चीज़ें देखो मिसिंग है यहाँ पे विदाउट अ डाउट, और इस वजह से इसका वेट भी कम है। बट ये इसके लिए एक एडवांटेज भी है क्योंकि ये बर्स्ट होने वाले हैं, ये वैसे नहीं है टकारा टॉमी की तरह कि यार बर्स्ट ही नहीं होंगे तो थोड़ा सा फन खत्म हो जाता है टकारा टॉमी के डीबी या बीयू बेस में, जो कि दिक्कत यहाँ पे नहीं रहता। ये बर्स्ट होते हैं क्योंकि इनके टीथ काफी ठीक ठाक लूज करके बनाए हैं हैशब्रो ने, तो बर्स्ट वाला फन यहाँ पे रहेगा, वो एक बहुत प्लस पॉइंट है। और हैशब्रो ने गाइस स्टिकर्स वगैरह नहीं लगाए, अरे यार कम से कम स्टिकर नहीं दे सकते थे तो लगा ही देते। अब जैसे यहाँ पे स्लॉट टाइप का है तो यहाँ पे स्लॉट है स्टिकर का, आप स्टिकर लगाए ही नहीं, तो वो चीज़ हैशब्रो यहाँ पे कर सकता था, या स्टिकर हमें दे देता हम लगा देते, या यहाँ पे कुछ पेंट ही कर देते, तो वो चीज़ मिसिंग है थोड़ी सी। और थोड़ा सा वाइब कम आता है, बट वाइब आता है यार, ठीक है। इंडिया को हैशब्रो मिल रहा है, ये बहुत बड़ी बात है अपने आप में। और अगर इसको हम पूरा ओपन करें तो यहाँ पे गाइस इनका खुद का कर्मा डिस्क है, कर्मा वर्जन, जो कि बहुत हल्का है और बताएंगे अभी कितना हल्का होने वाला है, तो वो चीज़ है। फिर गाइस इसके बाद ये आता है अपने पास ड्राइवर, और इसका नाम क्या है, नाम देखो हमें पढ़ने पड़ेंगे इन सब चीज़ों के गाइस, क्योंकि इनके पार्ट्स के नाम ही अलग होने वाले हैं मेरे हिसाब से। तो गाइस जो कर्मा डिस्क है उसका नाम यहाँ पे होके आता है Q D one one, Q D one one code है कर्मा का। और गाइस कुछ लोग बोल रहे थे कि जो हैशब्रो के इंडियन रिलीज है उसके अंदर कोड नहीं है, तो भैया देख लो कोड है, अब पता नहीं आपके वाले में ना हो तो अलग की बात है, बट मेरे में कोड है। और गाइस यहाँ पे जो ड्राइवर आता है, ड्राइवर के साथ थोड़ी सी नाइंसाफी हुई है जो मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है। पहली चीज गाइस ड्राइवर का कलर नहीं सही दिया है, कलर मैच होना चाहिए था, वो मेरी डिसअपॉइंटमेंट है हैशब्रो के लिए गाइस। और ठीक है, मतलब एवरेज ड्राइवर है। और उसके ऊपर से गाइस ये एक जो हैशब्रो में क्वाड ड्राइव, क्वाड का मतलब होता है चार, तो एक बेब्लेड में चार मोड होते हैं। पहला तो हाई लो मोड वाले दो मोड हो गए, ठीक है, कि आप इसको हाई में भी कर सकते हो लो में भी कर सकते हो। फिर दूसरा मोड ड्राइवर में दो दे रखे हैं, मतलब ऐसे यूज करो या इसको लगा के यूज करो, तो दो मोड ड्राइवर में हो गए, तो टोटल गाइस मोड हो गए चार, तो इसलिए इसको क्वाड ड्राइव बोला है हैशब्रो ने। और यहाँ पे ये शायद स्टेमिना टिप है गाइस, पता नहीं कौन सी जायरो टिप जैसा फीलिंग दे रही है मुझको, जैसे जायरो टिप रहती है टकारा टॉमी की। और ये गाइस पता नहीं कौन सी टिप है, असॉल्ट बोलूंगा मैं इसको, शायद असॉल्ट के सिमिलर लग रही है, बट ये वाला जो शेप है ना ये थोड़ा अजीब है, तो सस्ता वेरिएबल बनाने की कोशिश की, बट ओवरऑल ठीक है यार, अप्रिशिएट करना चाहिए हम लोगों को। देखेंगे गाइस यूज करने में कितना फन है, क्योंकि वो है मतलब रियल डील। तो चलो गाइस इसको निकाल लेते हैं। तो ये जो इसका आर्मर है ये ऐसे ही आप पुल करोगे धीरे से तो बाहर आ जाता है, फिर ये ट्विस्ट करके ऐसे बाहर आती है। तो यस गाइस इसको हम टकारा टॉमी में डीबी कोर बोलते हैं, इसको कुछ और ही बोलते हैं हैशब्रो में, मुझे नहीं पता, अगर आपको पता कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। ये गाइस मेन रिंग रही जो अल्टीमेट की रहती है, और इन्होंने बोला है गाइस इसको Ultimate Evo Valtryek V seven ये नाम दिया है हैशब्रो ने। और ये गाइस आर्मर है जो I think to armour के जैसा कुछ कुछ दिखता है शायद, और है पूरा प्लास्टिक का। तो गाइस आप इन बेब्लेड्स को इवॉल्व कर सकते हो अपने टकारा टॉमी वाले पार्ट्स डाल के अगर आपके पास हैं। और गाइस मुझे हाई मोड का देखो कोई शौक नहीं है, और ना ही मैं किसी को रिकमेंड करता हूँ कि भैया तुम हाई मोड यूज़ करो। तो गाइस ऐसे आप ये कोर ऐसे रख के लगा सकते हो, फिर इसके बाद इसमें लगता है आर्मर, जो कि लगेगा मेरे हिसाब से ऐसे ऐसे आर्मर लग जाएगा इसका। तो कोर लग गया गाइस, आर्मर लग गया। अब इसके बाद ऐसे डिस्क लगेगा और ये लगेगा ड्राइवर। तो चार मोड होंगे गाइस इसके, ऑब्वियसली चार मोड होंगे। आ, दो मोड आप ड्राइवर से स्विच कर सकते, दो मोड आप हाई और लो में स्विच कर सकते हो। तो देखो मुझे हाई मोड बिल्कुल भी नहीं पसंद है, सबको पता है। ड्राइवर वाले मोड्स हम ट्राई करेंगे। ओवरऑल देखो मैं बहुत खुश हूँ कि हैसब्रो ऐसी चीज़ इंडिया में लेके आया, तो अप्रिशिएट करना बनता है। और प्राइस पॉइंट भी देखो खराब नहीं है, प्राइस पॉइंट अच्छा है मेरे हिसाब से, ठीक ठाक प्राइस किए गए हैं। क्योंकि गाइस अगर मैं जापान से टकारा टॉमी के बेस भी इंपोर्ट करके इंडिया लाता हूँ तो अप्रॉक्सीमेटली मुझे सत्रह अठारह सौ रुपये से कम का कोई भी बेब्लेड डीबी का नहीं पड़ता है। तो उस हिसाब से यार अगर ये बारह तेरह सौ रुपये में चीज़ दे रहे हैं तो यार गाइस मैं अप्रिशिएट करूंगा। आ, देखो यार हैसब्रो अपनी जगह यूनिक है, तो उसका टकारा टॉमी से कंपैरिजन करना भी ठीक नहीं है। आप कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है, बट पर्सनली मैं नहीं करने वाला हूँ। बोलोगे तो मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, बट गाइस मैं नहीं एक्सपेक्ट करता हूँ इन बेब्लेड से कि ये टकारा टॉमी के बेब्लेड को बर्स्ट कर दें या ऐसा कुछ कर दें। हाँ अब चूंकि बेब्लेड है तो खेलने के पर्पज से ठीक है। तो मतलब मेरा मानना है कि हैसब्रो के क्वाड ड्राइव हैसब्रो के क्वाड ड्राइव के साथ ही बैटल करने लायक हैं, और वही करना भी चाहिए एक नॉर्मल इंसान को। तो गाइस ये सारी बातें तो लगी रहेंगी, अभी फटाक से वेइंग स्केल लाते हैं, इसका वेट कर लेते हैं, फिर बैटल टेस्ट पिन वगैरह करते हैं। तो गाइस अपना वेइंग स्केल आ गया है और हम तैयार हैं वेट के लिए। तो चलो वेट कर लिया जाए इस बे का, कितना है वेट। तो काफी हल्का है, 44 ग्राम्स है, जो कि काफी कम वेट होता है, कम है वेट टू बी ऑनेस्ट। और कंपेयर मैं आपको दिखा देता हूँ टकारा टॉमी के ब्रेव वेलकरी से कि एक्चुअली में बे कितने हैवी होते हैं। तो ये ब्रेव है करीब 65 ग्राम्स का, और कोई भी नॉर्मल डीबी बे आराम से गाइस 60-70 ग्राम का होता है, तो उस केस में इसका वेट ठीक ठाक कम है। तो चलो देखते हैं कैसा परफॉर्म करता है स्टेडियम में। तो स्टेडियम में फटाक से लेके आता हूँ और टेस्ट पिन और बैटल इसका ट्राई करते हैं। तो गाइस स्टेडियम सेटअप हो गया है और हम तैयार हैं अपनी टेस्ट पिन और बैटल के लिए। तो पहले मैं इसी लॉन्चर से एक टेस्ट पिन दूंगा, ठीक है। तो चलो गाइस इसका टेस्ट पिन हो जाएगा इस लॉन्चर से। ये गया, ठीक ठाक स्पिन है, एवरेज है, नॉर्मल जो एल आर लॉन्चर रिपकॉर्ड लॉन्चर से होना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। यूजेबल है लॉन्चर, बैटल लायक नहीं है, नॉर्मल यूज़ के लिए आप यूज़ कर सकते हो, बस उतना ही है। अब गाइस अपने पावर कोर वाले डीबी लॉन्चर की बारी है। तो गाइस मैं इंतज़ार कर रहा हूँ कि कब हैसब्रो अपने खुद के जो एल आर लॉन्चर्स उसने यूएसए अमेरिका में लॉन्च किए लेके आएगा, क्योंकि उनका भी मुझे वेट है पर्सनली, वो भी चाहिए, और सही रेट पे ले आता है तो बहुत अच्छी बात है, वरना डीबी लॉन्चर तो अपने फिर जापान से मंगा के यूज़ ही करेंगे। तो चलो अब देखते हैं पावर वाला लॉन्च। ये है गाइस, हाँ तो अभी अभी फील आ रहा है कि यार कुछ वेलकरी वाला चीज़ है। तो ये लॉन्चर, ऐसे लॉन्चर चाहिए गाइस ऐसे बेस के लिए, और वही मुझे लगता है यार होना चाहिए टू बी ऑनेस्ट। तो एक और टेस्ट पिन करेंगे।
और गाइस ये देखो कितने लूज टीथ रखे हैं हैशब्रो ने, और ठीक भी है क्योंकि टकारा टॉमी ने गाइस बेस इतने ज़्यादा भारी कर दिए हैं, 60 ग्राम का ये भी अराउंड 55-60 ग्राम का, ऐसे डिस्क मिसिंग है इसकी, दूसरी लगा रखी है, बट फिर भी मतलब वेट इतना ज़्यादा है कि इनका बर्स्ट होना ऑलमोस्ट क्लोज टू इम्पॉसिबल है। और इनके टीथ भी इतने टाइट रहते हैं कि ये मतलब बर्स्ट होने के नाम ही नहीं लेते हैं। और इसमें गाइस टीथ होते ही नहीं, हैशब्रो है तो स्लोप्स होते हैं, तो बेसिकली यहाँ पे कोई टीथ वाला सीन ही नहीं है, स्लोप्स हैं बेसिकली इसमें प्योरली। तो ये ऐसे कोई टीथ नहीं, बस लगा खड़ाक से बस्ट हो गया। तो वो चीज़ मुझे अच्छी लगती है क्योंकि बर्स्ट का यार फन रहना चाहिए। और टकारा टॉमी के गाइस डीबी और बीयू में बर्स्ट का फन खत्म हो गया था, इवन स्पार्किंग से ही खत्म हो गया था, जीटी में कम हो गया था बट होता था, बट स्पार्किंग से बर्स्ट का फन ही खत्म हो गया था। और गाइस एक और चीज़ बता दूं कि अगर इस स्टेडियम का आपने वीडियो नहीं देखा तो चैनल पर पड़ा होगा डिटेल्ड वीडियो, इसका वीडियो जरूर चेकआउट करना, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ये लो फिर से एक और लॉन्च, काफ़ी अच्छा लॉन्च है ओवरऑल। और गाइस इसका रियल टेस्ट पता है अल्टीमेट वेलकरी का तभी हो पाएगा जब अपने पास एक दो और क्वाड ड्राइव के बेस हों। और ये डीबी बेस के अगेंस्ट का इस ट्राई करने का कोई मतलब नहीं है, हार जाएगा टू बी ऑनेस्ट, बट फिर भी हम लोग करेंगे। और एक बार टेस्ट पिन तो देखो अच्छा था, एक बार ड्राइवर का मोड चेंज करके टेस्ट पिन करते हैं। तो ये वाला पार्ट मैं ड्राइवर से हटा देता हूँ ऐसे। अब गाइस करते हैं, अब ये स्टेमिना में बदल गया है गाइस, तो ये चीज़ सही है काफ़ी काफ़ी हद तक। और बस ये ड्राइवर्स का स्प्रिंग, स्प्रिंग थोड़ा टाइट होता तो इसको हम लोग एक्चुअली में कहीं कॉम्पिटिटिव पर्पस में भी यूज़ कर सकते थे, क्योंकि ये ड्राइवर काफ़ी अच्छी चीज़ है। हैशब्रो ने ऐसे ड्राइवर बनाए जो दो दो मोड्स में चेंज कर सकते हैं, तो वो कहीं ना कहीं अच्छी चीज़ है मेरे हिसाब से। बट हाँ ये चीज़ है कि अगर हैशब्रो इनको थोड़ा सा और ध्यान दे के अच्छे से बनाता, थोड़ा सा स्प्रिंग स्प्रिंग टाइट देता तो अच्छा लगता पर्सनली। बट हाँ इतना भी बुरा नहीं है, ठीक ठाक स्प्रिंग है, क्योंकि ये स्लोप्स वगैरह है तो उस वजह से उतना अच्छा ग्रिप नहीं बन पाता है। तो ओवरऑल गाइस मैं सेटिस्फाइड हूँ। अब बैटल करके देख लेते हैं एक बार कैसा क्या रहता है इसका सीन। और गाइस एक बात और बता दूँ, मैं उम्मीद नहीं करता हूँ इससे जीतने की, तो अगर जीत गया तो बहुत बड़ी बात है। तो चलो गाइस देखते हैं कैसा होता है ये बैटल। इस बैटल में तो यार सरप्राइजिंगली अच्छा किया, मुझे नहीं लगा था जीत पाएगा, बट सरप्राइजिंगली इसने अच्छा किया। एक, एक बार और ये वाला बैटल ट्राई करेंगे, क्योंकि ये टकारा टॉमी का बे इतना भी कमज़ोर नहीं है कि कोई भी इतनी आसानी से हरा दे। एक ही दो टक्कर में डिसबैलेंस कर दिया। तो गाइस लोग ना जाने क्या क्या बोलते हैं हैशब्रो को, और पर्सनली मैं नहीं कहूँगा कि हैशब्रो ख़राब है या कुछ भी है, क्योंकि इस बे ने मेरे हिसाब से तो यार सही परफॉर्म किया, जीटी के अगेंस्ट परफॉर्म अच्छा किया है। अब किसी के अगेंस्ट भी कैसा करे मुझे इतना फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, बट ओवरऑल मैं सेटिस्फाइड हूँ यार। और ब्रेव से तो देखो नहीं जीत पाएगा।
और वो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि यार ब्रेव से देखो नहीं जीतेगा। हाँ इसको अपग्रेड करके ज़रूर हम ब्रेव से अच्छा बना सकते हैं। अगर आप बोलोगे तो हैशब्रो के वेलकरी को कैसे अपडेट अपग्रेड करें, वो मैं आपको वीडियो बना सकता हूँ। उसमें टकाडोमी के पास डाल के इसको अपग्रेड कर सकते हैं। मैंने किसी एक वीडियो में हैशब्रो के बेलियल को अपग्रेड किया था। अब गाइस इससे ट्राई करते हैं जो रैग्नारॉक है अपने पास। तो चलो गाइस करते हैं रैग्नारॉक से एक लास्ट बैटल। और ओवरऑल काफ़ी सरप्राइजिंगली अच्छा कर रहा है। मुझे लगा था बस वस ना हो जाए, बट अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ है। बड़ा चूंकि रैग्नारॉक स्टेमिना टाइप है तो स्टेमिना से तो देखो हारने वाला है। तो सरप्राइजिंगली अच्छा कर रहे हैं और जिस हिसाब से टीथ है उस हिसाब से तो यार मैं सरप्राइज्ड हूँ। और मुझे लगता है यार ये वर्थ इट है, टू बी ऑनेस्ट ये वर्थ इट है यार। और पर्सनली यार मुझको ये भी अच्छा लगा। और एक्चुअल इसका वीडियो आप बोलोगे तो एक और वीडियो हम बनाने की कोशिश करेंगे फुल बैटल रिव्यू, क्योंकि गाइस अभी मेरे पास क्वाड ड्राइव बेस नहीं है तो इसका क्वाड ड्राइव के अगेंस्ट ही बैटल करने पे प्रॉपर पता चलेगा। क्योंकि अभी इंडिया में देखो क्वाड ड्राइव चलने वाला है, डीबी वगैरह महंगा पड़ेगा तो लोग उसको ज़्यादा पूछने भी नहीं वाले हैं। तो जो सच है वो सच है, ठीक है। तो गाइस आज के लिए मेरी तरफ से इतना ही। आप अपने थॉट्स को बताना कमेंट सेक्शन में कि आपको क्या लगता है इस बारे में, और मैं आपसे मिलूंगा फिर किसी वीडियो में फिर किसी दिन। तब तक के लिए गाइस स्टे सेफ और हैप्पी ब्लेडिंग।